हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे IND vs BAN dream11 prediction। कल कर ली हमने बहुत बढ़िया विनिंग, कोशिश करेंगे आज के मैच में भी विन करें और हम ही नहीं भारत भी विन करे बांग्लादेश से ये मैच, और अगले राउंड में जाने के लिए ऑलमोस्ट पक्की जगह बना ले, यानी सेमीफाइनल की रेस टू टिकट जो चल रही है वो भी यहाँ पे हम ग्रैब कर ले और इंडिया अगले राउंड में चले जाए। लेकिन सबसे पहले हम कोशिश करेंगे बेस्ट से बेस्ट करने की, इसलिए फाइनल अपडेट के साथ टॉस के बाद मैं आपको मिलूंगा टेलीग्राम चैनल पे, जहां ऑफिशियल गेम शीट्स आती हैं, क्या बल्लेबाजी क्रम है, कौन गेम चेंजर होगा, और मेरे वॉइस मैसेजेस, मेरे वॉइस नोट साउंड्स आपको लास्ट मिनट तक मिलेंगी, जिससे आप अपडेटेड रहोगे आखिरी मिनट तक और बढ़िया से बढ़िया कर पाओगे। तो जरूर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ना है। 5 लाख सदस्य जुड़ चुके हैं, लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आपने जल्दी से आ जाना है। जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं इंडिया बांग्लादेश की, वैसे ही ये वीडियो एक मैंने पास्ट में बनाई थी, इसके नीचे जैसे लाइक बटन है, इस वीडियो के नीचे भी एक लाइक बटन है, आप जरूर लाइक करें, चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि मैं जितनी वीडियोस डालूं सबसे पहले आप देख सकें और हमको सपोर्ट कर सकें और सारी इंफॉर्मेशन भी गैदर कर सकें और बेस्ट से बेस्ट विनिंग कर सकें। मैं आ गया हूं दोस्तों आगे, एंटीगुआ में ये मैच होने वाला है, सर विवियन रिचर्ड स्टेडियम में ये मैच होगा। आप कह सकते हो अभी तक अच्छा सरफेस रहा है, स्कोरिंग हुई है, पिछले मैच में बारिश जरूर आ गई, लेकिन सुपर एट में बेहतर उम्मीद है कि यहाँ पे रन होने चाहिए। तो आपको ये चीज़ देखने को मिल सकती है कि अच्छे खासे रन हो सकते हैं। जो इंडिया को यूएसए में मुश्किल आई, हर टीम को रन करने की मुश्किल आई, हो सकता है इस ग्राउंड पे ना आए और अच्छे खासे आपको रन देखने को मिले ये वाले ग्राउंड पे। ओवरऑल बैलेंस पिच है। यहाँ पे अगर आप देखोगे सारे मैचेस में आपके लिए लेके आऊँ, 6 मैचेस हुए हैं, जिसमें से आप देखोगे ओमान स्कॉटलैंड ने अच्छा स्कोरिंग मैच खेला, नामीबिया ने बहुत कम स्कोर किया, ऑस्ट्रेलिया ने चेस कर दिया, ओमान ने कम स्कोर किया, इंग्लैंड ने चेस कर दिया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड की बॉलिंग यूनिट अच्छी है। देन डिसेंट स्कोरिंग मैच हुआ था, ये मैच ही 10 ओवर का हो गया था। देन यहाँ पे एक अच्छा स्कोर बना, साउथ अफ्रीका 194, यूएसए 176, 10 में से 6 विकेट फास्ट, 4 स्पिन, सबके लिए कुछ ना कुछ गेम मिला, लेकिन बेस्ट रहे बल्लेबाजों के लिए। यहाँ बांग्लादेश 140 और ऑस्ट्रेलिया के केवल 100 रन बने। अगर आप नोटिस करोगे केवल 100 रन के बावजूद ऑस्ट्रेलिया विन कर गई। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आ गई थी रेन, बारिश की वजह से डकवर्थ लुईस टर्न के हिसाब से ये मैच डिसाइड हो गया था। हमने भी ये मैच में अच्छा विन करा, 10 में 5 फास्ट 5 स्पिन, अगेन स्पिन भी गेम में आया था। तो यहाँ पे आप टोटल देखोगे 61 में 37 फास्ट, 21 स्पिन, 2 रन आउट हुए, एक रिटायर्ड आउट। हमारे लिए ये ज्यादा काम का नहीं है, जो काम का है 37 फास्ट 21 स्पिन, लेकिन पिछले कुछ मैचेस में स्पिन ऑलमोस्ट बराबर आ रही है फास्ट बॉलर्स के, जो सुपर एट स्टेज में अभी तक देखा गया है। रन्स भी बन रहे हैं, थोड़ा बहुत स्पिन भी गेम में आ रहा है। अब यहाँ आप देख रहे हो इस वेन्यू के स्टैट, इंडिया तो यहाँ खेली नहीं, बांग्लादेश पिछला मैच खेली है, हारी भी है ऑस्ट्रेलिया से, हालांकि उस मैच में शंतो ने 41, हृदय ने 40 किए। और यहाँ पे अगर आप देखोगे 2 विकेट निकाले रिशाद हुसैन ने, जो अच्छे खासे स्पिन बॉलर हैं बांग्लादेश के। अब यहाँ हेड टू हेड देख रहे हो, 13 मैच 12-1 से इंडिया आगे है, बांग्लादेश सिर्फ एक मैच जीती है आज तक इंडिया से। वो भी मैं आपको अगर बताऊं, पिछला मैच अगर इंडिया 9 विकेट से जीती थी, ये मैच हुआ था जो दूसरी गेम्स का हुआ था, एशियन गेम्स का, आई थिंक हांगझोउ में मैच हुआ था चाइना में। वहां आप देखोगे 96 बांग्लादेश ने किया था, इंडिया ने 97 किए थे, इजीली चेस कर दिया था। उस टाइम पे इंडिया की मेन टीम नहीं गई थी, सिर्फ अर्शदीप ने विकेट निकाला था, जकर अली ने 24 नॉट आउट किए थे। यहाँ वाले मैच पे, ये मैच भाई इंडिया 5 रन से जीता था, ये मैच आपको याद होगा, बड़ा ही बढ़िया मैच हुआ था, जिस मैच में थोड़ी बारिश भी आ गई थी। ये मैच आपको याद होगा के राहुल के थ्रो से लिटन दास की विकेट आई थी, बड़ा इंपॉर्टेंट मैच था, पिछले वर्ल्ड कप का है। यहाँ पे बहुत टफ फाइट दी थी बांग्लादेश ने इंडिया को। चौसठ not out Kohli, तीस रन सूर्या, पांच रन और दो विकेट यहाँ हार्दिक, दो विकेट अर्शदीप सिंह। लिटन दास के साठ की बदौलत यहाँ पे बहुत बढ़िया कर रही थी बांग्लादेश। हालांकि फिर के राहुल के डायरेक्ट थ्रो ने इनको रन आउट किया था, वो थ्रो बहुत इंपॉर्टेंट था। नजमुल हुसैन शंतो इक्कीस, तेरह रन और दो विकेट शाकिब। यदि बारिश ना आती तो ये मैच और तगड़ा चल रहा था और बहुत बहुत क्लोज मैच गया था। इंडिया सिर्फ पांच रन से डकवर्थ लुईस टर्न मेथड से विन कर गई थी ये मैच। ओवरऑल नंबर्स अब आप देख रहे हो, इतने सारे हेड टू हेड हैं, उसमें रोहित शर्मा ऑलमोस्ट सब में ही खेले हैं। रोहित शर्मा वो खिलाड़ी है जो भारत के लिए दो हज़ार सात पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी खेले थे, चैंपियन भी बने थे, आज भी खेल रहे हैं। बारह मैचेस में चार सौ चौवन रन, सैंतीस एवरेज है, पांच हाफ सेंचुरी है। बांग्लादेश के खिलाफ खेलना इनको काफी पसंद है, स्कोरिंग अच्छी इन्होंने कर रखी है। पांच मैच में वन नाइनटी थ्री कोहली, एवरेज बहुत अच्छा है, दो हाफ सेंचुरी इनकी भी है। यार कोहली से कमबैक चाहिए इस मैच में, आज से सुनहरा मौका नहीं मिलेगा। अगला मैच ऑस्ट्रेलिया से है, बड़ी टीम्स के आगे मैच होने हैं अगले, क्योंकि उसके बाद सेमीफाइनल है और अगर इंडिया क्वालिफाई करे होपफुली तो फाइनल भी, ठीक है। लेकिन कोहली साहब को आज फॉर्म में आना होगा, आज नहीं तो कब कोहली भाई, ठीक है। तो विराट को आज फॉर्म में आना होगा। महमूदुल्लाह ग्यारह मैच में एक सौ पचासी, तेईस की एवरेज है। लिटन दास की एक हाफ सेंचुरी है, पिछले ही हेड टू हेड में जो last T twenty world cup में था। सौम्या वगैरह इन सबकी किसी की एवरेज अच्छी नहीं है। सूर्य एक मैच खेले हैं तीस, जखर अली यानी कि एक मैच खेले हैं चौबीस नॉट आउट, और नजमुल हुसैन तो इक्कीस इकलौते मैच में। बॉलिंग में चहल छह मैच नौ विकेट, हालांकि इंडिया खिला नहीं रही उनको। शाकिब सात मैच छह, हार्दिक चार मैच पांच, मुस्तफिजुर नौ मैच चार, अर्शदीप दो मैच तीन, शिवम दुबे चार मैच तीन। ये ध्यान रखना, इसमें से कुछ एशियन गेम में भी मैच हुआ था, उसका भी स्टैट है। मैं क्योंकि सारे मैच इंक्लूड कर रहा हूँ। शिवम दुबे ने चार में तीन विकेट, जडेजा चार में तीन, सौम्या नौ में तीन, बुमराह तीन में दो, तस्किन चार में दो, महमूदुल्लाह ग्यारह में दो, सिराज एक में एक। विकेटों में अगर आप देखोगे तो यही नंबर्स हैं। मुस्तफिजुर के टी ट्वेंटी में नंबर्स उतने खास नहीं है, लेकिन वनडे में उनके नंबर्स इंडिया के सामने बहुत अच्छे हैं। मुस्तफिजुर की लेफ्ट आर्म फास्ट ने इंडियंस को रेगुलरली तंग किया है, एटलीस्ट वनडेर्स में, टी ट्वेंटी में थोड़ा सा कम, ठीक है। अब यहां हम अगर देखें ना तो आपको देखने को मिलेगी recent form before start of world cup. India ने अपनी टीम में बदलाव किए नहीं, वही टीम से खिला रही है। तो मतलब कुलदीप को जरूर खिलाया पिछला मैच। यदि इंडिया मान लो एक चेंज करे, एग्जाम्पल के तौर पे चहल को खिलाए, तो इनकी फॉर्म कैसी है यहां से ही पता लगेगा। Zero one two one one zero zero one wicket पिछले मैचेस में। लेकिन मेरे को नहीं लगता इंडिया कोई चेंज करेगा इस ग्राउंड पे भी, मुझे लगता है इंडिया कुलदीप को ही खिलाएगा और बढ़िया टीम है। शिवम दुबे का एक यहाँ पे चॉइस है कि शिवम दुबे को बिठा के आप क्या सैमसन को लाना चाहते हो। रिंकू सिंह तो आपके रिजर्व्स में मेन टीम में है नहीं, तो आप कायदे से लेके आ नहीं सकते। अदरवाइज मेरे हिसाब से रिंकू सिंह को खिलाना बेहतर रहेगा इंडिया के लिए। बट अभी ये टीम खेल रही है, रोहित, कोहली, ऋषभ पंत, सूर्य, शिवम दुबे, हार्दिक, जडेजा, अक्षर, बुमराह, अर्शदीप, कुलदीप। इसी टीम के बदौलत इंडिया चार के चार मैच जीती है। एक मैच इंडिया नो रिजल्ट था, वो मैच स्टार्ट ही नहीं हुआ, तो मैं ये कह सकता हूँ इंडिया चार के चार मैच जीती है, ठीक है। पांचवा मैच स्टार्ट ही नहीं हुआ था इंडिया का। स्कोरिंग इंडिया की बढ़िया रही है, अगर कहीं कमी आई है तो वो आई है टॉप ऑर्डर में विराट और रोहित से। रोहित की जरूर एक नॉक आई थी फिफ्टी टू नॉट आउट, उसके बाद तेरह, तीन और आठ।
और विराट कोहली की एक, चार, ज़ीरो और चौबीस। तो इनकी भी एक ही नॉक आई है, चौबीस रन चौबीस गेंद में, और कोई बढ़िया नॉक आई नहीं। ऋषभ पंत बढ़िया खेले हैं, छत्तीस not out, बयालीस, अठारह और बीस। लास्ट दो मैच में सूर्य कुमार यादव गेम में है, पचास नॉट आउट और तिरपन। शिवम दुबे का एक मैच में इकतीस नॉट आउट आया है, हार्दिक सात और बत्तीस, दो मैच में बल्लेबाजी नहीं आई है। जडेजा के एक मैच सात और अक्षर के बीस और बारह। अक्षर का मैं कहूंगा मुझे बल्लेबाजी बेहतर लगी है अक्षर पटेल की, सच बता रहा हूं, अक्षर पटेल की बल्लेबाजी मुझे बेहतर लगी है बाकी टीम्स के मुकाबले। ये चीज आप देख के चलना, अक्षर पटेल ने बढ़िया बल्लेबाजी करी है बाकी प्लेयर्स के मुकाबले मुझे कहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे शिवम दुबे से ज्यादा तो इफेक्टिव अक्षर साबित हुए हैं अभी तक। ऑफकोर्स एक मैच में जरूर थर्टी आया शिवम दुबे का, बट जनरली स्पीकिंग मुझे अक्षर ज्यादा सॉलिड लगे हैं, ज्यादा रिलायबल। यहाँ अगर मैं आ जाऊँ बॉलिंग पे, भाई बॉलिंग में लाजवाब इंडिया के पास प्लेयर्स हैं भाई, और उसमें भी अगर आप देखोगे, नोट करोगे, अर्शदीप चार मैच में दस विकेट है, पहला, तीसरा, अठारहवां और बीसवां ओवर इन्होंने किया था। और अगर ये देखो रेगुलर बेसिस पर डेथ में भी आते हैं, अठारहवां बीसवां वैसे जनरली इंडिया करवाती बुमराह से, एक ओवर डेथ में अर्शदीप डालेंगे क्योंकि अब सिराज नहीं है, सिराज होते तो वो भी एक आधा कर सकते थे। तो यहाँ पे अर्शदीप दो ओवर पावर प्ले में, एक से दो बाद में डालेंगे, चार ओवर हो गए, बुमराह तो चार डालेंगे ही। इंडिया के क्या मैं कहूँगा वर्ल्ड के नंबर वन बॉलर हैं आज की डेट में। मैं कहूँगा कि भाई जितने मर्जी बैटर्स ले आओ इंडिया में, मेरे हिसाब से इंडिया का सबसे मेन खिलाड़ी आज की डेट में जसप्रीत बुमराह है, सबसे इंपॉर्टेंट एसेट है। कमेंट करके बता दो, ठीक है, अब आपका फेवरेट इंडियन प्लेयर कौन है। मेरे हिसाब से आज की डेट में, क्योंकि मैं भी देखो बल्लेबाज हम सबको ज़्यादा पसंद आते हैं, बट यहाँ पे बुमराह की है कहना चाहूंगा। हार्दिक पांड्या चार मैच चौदह ओवर सात विकेट, इनसे भी आप दो से तीन ओवर की उम्मीद कर सकते हो। वेस्ट इंडीज में थोड़ा स्पिन का काम ज़्यादा है, इसीलिए मैं दो से तीन करूँ, अदरवाइज ये और ज़्यादा भी डाल जाते हैं। अक्षर पटेल तीन से चार ओवर करेंगे, कुलदीप यहाँ पे चार ओवर करने चाहिए, एक आधा कम भी हो सकता है, बाकी दो से तीन जडेजा, तो ऐसी सिचुएशन रहनी चाहिए। जडेजा को एक विकेट है, इकोनॉमिकल रहे हैं, कुलदीप चार ओवर बत्तीस पे दो, और अक्षर ने बहुत बढ़िया बॉलिंग करी है, छह की इकोनॉमी से एक मेडन भी है, चार विकेट है चार मैचेस में। तो बहुत बेहतरीन इंडिया की टीम रही है, बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस रही है। थोड़ा सा रूम फॉर इंप्रूवमेंट बल्लेबाजी में, आई थिंक बॉलिंग बहुत बढ़िया रही है एज पर मी। आपको क्या लगता है कमेंट करके बता सकते हो। फुल स्टैट्स इन्फो जिसका आपको देखना है इंडिया की टीम से आप देख सकते हो, सबका लिखा हुआ था। बांग्लादेश की भी टीम की जिसकी आपको रिसेंट फॉर्म देखनी है देख लो। शोरीफुल इस्लाम की फॉर्म देख लो, दो एक एक जीरो एक जीरो एक विकेट, वर्ल्ड कप से पहले इंजर्ड थे, अब फिट हो गए हैं, ये न्यूज है, खिलाती है टीम या नहीं कहना मुश्किल है। अब यहाँ अगर आप देखोगे Tanzid Hasan, Liton Das left hand right hand pair है। अच्छा दोनों टीम्स में ना लेफ्ट हैंडर है, इंडिया की टीम में भी लेफ्ट हैंडर है, अक्षर जडेजा शिवम दुबे भी आपको देखने को मिलेंगे, फिर आपको वन डाउन पे पंत भी। तो इंडिया की टीम में चार लेफ्ट हैंडर है, सामने ऑफ ब्रेक बॉलर कोई होगा बांग्लादेश में तो इंपॉर्टेंट है। एक तो महमूदुल्लाह रियाद है, एक है मेहंदी, शेख मेहंदी हसन, ये लास्ट मैच खेले थे वार्नर हेड की वजह से, हालांकि कुछ कर नहीं पाए थे, बट ये बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर लेते हैं। और इवन आजकल रिशाद ना इनसे ऊपर आ रहे हैं, ठीक है, ये ऊपर भी आ सकते हैं बैट में, ठीक है, ध्यान रखना, ऊपर भी जा सकते हैं। ये किससे ऊपर जा सकते हैं मेरे भाई?
मेहंदी हसन से। बाकी यहाँ पे तौहीद हृदय है, मिडल में शाकिब हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, बट इंडिया पास लेफ्ट हैंडर्स हैं, सेम बांग्लादेश पास लेफ्ट हैंडर्स है। पहले लेफ्ट हैंडर तंजीद हसन, दूसरे लेफ्ट हैंडर शंतो, तीसरे लेफ्ट हैंडर यहाँ शाकिब अल हसन। लेकिन इंडिया के पास क्या right arm off break bowler है? इंडिया कोई ऑफ स्पिनर को नहीं खिला पा रही है, इंडिया के स्क्वाड में ही नहीं है मेरे भाई। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे कोई प्रॉपर ऑफ स्पिनर नहीं है। अब आप मुझे कहो कि यार कोई पार्ट टाइमर यूज कर लो, रोहित शर्मा खुद बॉलिंग पे आ जाए, तो मुझे नहीं लगता वैसा होगा। तो यही चीज़ है, देख के चलो इनके आगे पेसर्स ही आएंगे, या फिर अब इंडिया जडेजा और कुलदीप को भी यूज कर लेगी मेरे हिसाब से लेफ्टीज के आगे, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। बाकी ओवरऑल लाइनअप आपको देखने को मिल रही है। यही लाइनअप यहाँ रखी है, पांच में से तीन मैच जीते, दो हारे हैं, जिसमें से एक ऑस्ट्रेलिया से हारे हैं। टीम खराब नहीं खेली है, हालांकि इनकी बल्लेबाजी इनकी वीकनेस है, तो ये चीज़ देख के चलना। इनकी बॉलिंग अच्छी है, इनकी बल्लेबाजी वीकनेस है। खुद देख लो यहाँ पे सिर्फ एक पैंतीस का स्कोर आया तंजीद हसन का, पिछले दो मैच में जीरो आए हैं। छत्तीस का एक स्कोर आया लितन दास का, विकेट कीपर भी है। शंतो का एक फोर्टी वन का स्कोर आया, तो तीनों का एक एक नॉक अच्छा आया अलग अलग मैच में, जो टीम को कैरी कर रहा है। हृदय चालीस, सैंतीस, चालीस, ये बेस्ट बैटर रहे हैं, कंसिस्टेंट बैटर रहे हैं, इन पे स्टार लगा देते हैं, क्योंकि अगर आपको कोई बैटर पिक करना है बांग्लादेश से तो वो होंगे हृदय। बाकी सिक्सटी फोर not out Shakib का आया है। बाकी ठीक ठाक महमूदुल्लाह खेले सोलह not out बीस, पच्चीस, तेरह, दो, और थोड़ा बहुत नीचे परफॉर्मेंस आ जाता है। Taskin Rishad can also hit the ball, अगर जकर अली खेल रहे हैं वो भी मार सकते हैं, मेहंदी हसन भी मार सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। अब मैं बॉलिंग पे आ गया हूँ। लास्ट मैच में मेहंदी हसन आए और मेहंदी हसन पहला ही मैच खेले थे अपना इस वर्ल्ड कप का, चार ओवर बाईस पे जीरो, और आपने नोटिस किया उन्होंने पावर प्ले में बॉलिंग कर दी लेफ्ट हैंड बैटर्स की वजह से, ठीक है, लेफ्ट हैंड बैटर की वजह से सामने वार्नर और ट्रेविस हेड थे। अब यहाँ देखो रिशाद हुसैन, ये हर मैच में वो डाल रहे हैं, विकेटें भी निकाल रहे हैं, पांच मैच में नौ विकेट है। तंजीद हसन साकिब बहुत अच्छे पेसर है, इन्होंने जो एशिया कप था उस पर रोहित शर्मा को भी आउट किया था। स्विंग बहुत होती है इनकी गेंद, अगर कोई इंडिया के लिए स्टार्ट में थ्रेट है कोहली रोहित के लिए तो ये मिस्टर साकिब ही हैं, बहुत बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं। पांच मैच नौ विकेट है, ये आपको स्टार्ट में भी एक दो ओवर करते दिखेंगे, बाद में भी तीन से चार, मुस्तफिजुर चार डालने चाहिए, तस्किन तीन से चार डालने चाहिए, शाकिब आजकल कम ओवर डाल रहे हैं तो दो से तीन, और इवन मैं यहाँ पे मेहंदी हसन के भी दो से तीन कहूंगा। महमूदुल्लाह की ज्यादा जरूरत मुझे दिख नहीं रही, ठीक है। बॉलिंग में इनके लिए रिशाद और हसन साकिब सबसे मेन बॉलर रहे हैं, ध्यान रखना। बैट, बैटिंग में जेकर अली यानी आठ, चौदह नॉट आउट बारह, कुछ खास किया नहीं है, देखने वाला कोई मतलब नहीं है। देखते हैं बांग्लादेश सौम्य सरकार को मौका देती है कि नहीं, क्योंकि बल्लेबाजी में थोड़ी प्रॉब्लम जरूर आ रही है इस टीम को। यहाँ फुल स्टैट्स इन्फो आप देख रहे हो, यहाँ बॉलर्स के देख रहे हो, मैं आपको मैचअप पे लेके आता हूँ। पहले रोहित शर्मा, हमने बात करी थी टी हसन साकिब की कि उन्होंने इनको आउट किया था एशिया कप में, वो आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। दो गेंद रन जीरो, एक विकेट, वनडे में आउट किया था। ध्यान रखना वो वनडे ही था ना एशिया कप, ध्यान रख के चलना। तस्किन अहमद ने भी वनडे में ही किया है। देन मुस्तफिजुर और शाकिब, दो थ्रेट है, दोनों लेफ्ट आर्मर। मुस्तफिजुर तीन बार इनको टी ट्वेंटी में कर चुके हैं, तीन बार वनडे में। शाकिब अल हसन दो बार इनको टी ट्वेंटी में कर चुके हैं, दो बार वनडे में। आपको पता है मुस्तफिजुर इंडिया के सामने टी ट्वेंटी में उतना कामयाब नहीं हुए हैं, लेकिन आईपीएल लेवल पे और जब भी इंटरनेशनल भी होता है हमेशा एक रोहित शर्मा का लेफ्ट आर्मर के आगे दिक्कत रहा है और वो मुस्तफिजुर कर सकते हैं। वनडे में तो वैसे ही बहुत तंग किया, वो तो आप देख ही रहे हो, वनडे इंटरनेशनल तीन बार आउट किए हैं, टी ट्वेंटी लीग्स और वर्ल्ड टी ट्वेंटी मिला के तीन बार।
शाकिब दो दो बार किया टी ट्वेंटी वनडे में, क्लियर एडवांटेज देख रहे हो यहाँ पे आप लेफ्ट आर्मर्स का रोहित शर्मा के सामने। लेकिन क्या मैं आज फिर से रोहित को छोड़ूंगा? लास्ट टाइम मैंने फजल हक फरूकी की वजह से छोड़ा था और हमें फायदा मिला था, रोहित आउट हो गए थे, लेकिन पूरे देश का भले ही नुकसान हुआ, हालांकि इंडिया जीत गई थी, वो बात अच्छी है। ये चीज आप देख के चलो। विराट कोहली ये खुद भी मुस्तफिजुर के आगे दो बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे में आउट है। शाकिब के आगे पांच बार वनडे में आउट है, एक बार टी ट्वेंटी में, लगभग तस्किन के आगे एक बार वनडे में। तो इनका भी सिमिलर मैचअप है भाई, रहमान शाकिब, यहाँ पे भी रहमान शाकिब। आज के मैच में शाकिब पावर प्ले में बॉलिंग करने चाहिए अगर बांग्लादेश सोच से खेलती है तो। ये बांग्लादेश के ऊपर है, अगर बांग्लादेश दिमाग से खेलती है आज शाकिब को पावर प्ले में ओवर मिलना चाहिए, अनलेस पहले ही ओवर में आउट हो जाए, फिर तो ऋषभ पंत लेफ्टी आ जाएंगे ना। ये भी मुस्तफिजुर पे एक बार और वनडे में आउट हुए शाकिब पे, एकदम सेम मैचअप। इनका भी लगभग सेम कहानी है, शाकिब पे दो बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे, एक बार टी ट्वेंटी में रहमान। तो अभी तक सारे मैचअप वही हैं और आगे भी रहमान ही रहमान होने वाला है, खुद देख लो आप। तो शिवम दुबे का नॉर्मल है, हार्दिक पांड्या रहमान पे दो बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे। जडेजा सब चार बार टी ट्वेंटी, तीन बार वनडे। जडेजा काफी बार रहमान पे आउट हुए हैं आईपीएल में भी, इस बार तो दोनों एक टीम में थे चेन्नई में, लेकिन उससे पहले, ठीक है। अक्षर पटेल तस्किन पे दो बार वनडे में और दो बार वनडे में मुस्तफिजुर पे। टी ट्वेंटी में इनको ज्यादा दिक्कत नहीं आई है, वनडे में ही तस्किन ने किया, वनडे में ही मुस्तफिजुर ने। तो इंडिया के सब मैच अब देख लिए, मुस्तफिजुर का नाम बार बार है, रिशाद इंडिया के सामने खेले नहीं है तो नाम आएगा भी कैसे, ठीक है। हालांकि इस वर्ल्ड कप में वो इंडिया ये बांग्लादेश के टॉप विकेट टेकर हैं। अब तंजीद हसन, ये कुलदीप के सामने भाई वनडे में आउट है, सीधा सीधा छह गेंद चार रन एक बार आउट। लिटन दास बहुत खेले इंडिया के आगे, हालांकि ये लास्ट मैच में तो रन आउट हुए थे जो टी ट्वेंटी था, लेकिन वनडे में आप देखोगे ना मैचअप इनके, तो दो दो बार अक्षर और सिराज पे आउट है, हार्दिक पे एक बार, जडेजा पे एक बार, कुलदीप पे एक बार, नजमुल हुसैन शंतो जडेजा पे एक बार, वनडे में एक बार जसप्रीत बुमराह पे। वनडे के मैचअप ज्यादा है क्योंकि नजमुल हुसैन शंतो सिर्फ एक ही मैच खेले हैं टी ट्वेंटी इंडिया के सामने, ठीक है, सिर्फ एक मैच। देन यहाँ पे दोस्तों आपको शाकिब मिलेंगे, ये जरूर खेले हैं टी ट्वेंटी। अब शाकिब अल हसन, पहले तो यहाँ पे ना जकर अली अनिका देख लो, कुछ भी नहीं है देखने वाला। ये जो दो खिलाड़ी है ना, ये दो सबसे एक्सपीरियंस है, इनके मैचअप काफी है, ध्यान से देखना। शाकिब जडेजा पे दो बार टी ट्वेंटी, तीन बार वनडे, हार्दिक पे एक बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे। टी ट्वेंटी में अक्षर पे भी, अर्शदीप पे भी और कुलदीप पे भी। इंटरेस्टिंगली अक्षर पे दो गेंद जीरो रन और सीधा आउट हो गए थे और कुलदीप पे वनडे में आउट है। तो इनका जो मैचअप है ऑलमोस्ट सबके आगे खराब है। जडेजा का नाम ज्यादा है और अर्शदीप भी कह सकते हो क्योंकि दो गेंद में आउट किया है। महमूदुल्लाह खुद हार्दिक पांड्या पे आउट है, हालांकि आठ में इक्कीस रन मारे हैं। बुमराह साहब ने इनको दो बार आउट किया है, ठीक है, वो भी वनडे में। जडेजा वनडे में कर चुके हैं, कुलदीप वनडे में कर चुके हैं। सारे मैचअप हमने देख लिए, कुछ नहीं छोड़ा, एकदम एक क्लास वीडियो अभी तक। अब जाएंगे टीम देखने, देखते हैं टीम कैसे बनती है हमारी। Exchange22 की पिक्स मांग मांग के भाई आपने कमेंट सेक्शन भर डाला है। कल के मैच में भी मैंने आपसे शेयर करा था, मिलर और महाराज, मैंने एकदम टॉप स्टेप पे लिखा था, दोनों को ले सकते हो, जिससे लिया अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। बेहतरीन एप्लीकेशन है, रेगुलर बेस पे आप प्रॉफिट कर सकते हो। देखो मैं खुद भी खेलता हूँ, मुझे तो बहुत मजा आता है यहाँ खेल के।
मेरे लिए मेरी फेवरेट एप्लीकेशन है। आज के मैच में जो जो ऑप्शन है आपको दिखा देता हूँ इंडिया बांग्लादेश के मैच में, जो मुझे लगता है आप बाई सेल कर सकते हो। अगर आपको नहीं पता ये एप्लीकेशन पे पहले तो आपको फ्री हंड्रेड रुपीज मिलते हैं खेलने को, आपको कुछ पैसा नहीं डालना, आप ऐप को डाउनलोड करें और केवाईसी करें अपनी, आपको जो भी इंफॉर्मेशन मांगी जाती है वो आप भरेंगे, हंड्रेड रुपीज आपको मिलेंगे, उससे आप खेल सकते हो। और बेहतरीन इंफॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ किसको आप ले सकते हो किसको नहीं। जो प्लेयर लगता है प्रॉफिट देगा उसको आप बाय करो, जो आपको लगता है अच्छा परफॉर्मेंस देगा, जो लगता है खराब करेगा उसको आप सेल करो। सिंपल सी गेम है। यहाँ बहुत सारे विकल्प है, मेरे हिसाब से शाकिब को थोड़ा रिस्क ले सकते हो सेल करने का। तस्किन अगर बांग्लादेश बाय करना है बांग्लादेश के बॉलर्स को तो उनके टॉस की वेट करो, अगर उनकी पहले बॉलिंग है फिर आप ले सकते हो, अदरवाइज नहीं, ठीक है। रोहित को थोड़ा रिस्क लिया मैंने सेल करने का, विराट को भी रिस्क लिया मैंने सेल करने का, लेकिन आप मत लेना। मैं एक्चुअली पहले जब इनको सेल किया था मेरे माइंड में आ रहा था कि ये स्लो विकेट है, लेकिन मैंने देखा ये विकेट काफी अच्छी है। मैं दूसरा मैदान समझा था इसको बारबाडोस वाला, जहां सेकंड इनिंग्स में तो बड़ी मुश्किल आ जाती है, बट मैच आर्नस वाले पे है तो आप थोड़ा रिस्क रहेगा, अवॉइड भी कर सकते हो। बाकी यहाँ पे मेरे को लगता है अक्षर को बाय किया जा सकता है, और किसी पे मैं ज्यादा यहाँ पे आपको कहूंगा नहीं सजेस्ट, बांग्लादेश के प्लेयर्स को भी सेल कर सकते हो। बढ़िया एप्लीकेशन है, यहाँ रेगुलर विनिंग आप कर सकते हो, जिसे मैं करता हूँ। चलिए अब अपनी टीम करने चलते हैं, लेकिन referral code forecast link video description में डाउनलोड जरूर करना। दोस्तों जब विकेट कीपिंग सेक्शन पे आओगे आपको ऋषभ पंत और लिटन दास मिलेंगे, दोनों अच्छे प्लेयर है। ऋषभ पंत और लिटन दास दोनों टॉप ऑर्डर के प्लेयर है। लिटन दास ओपनिंग में एक्सपेक्टेड है और ग्लव वर्क भी करेंगे, जबकि वन डाउन पे Rishabh Pant and glove work भी करेंगे। मैं सबसे पहले तो भाई यार ऋषभ पंत को लेके जा रहा हूँ, आपको लिटन दास को रखना है तो आप बिल्कुल रख सकते हो। Last T twenty world cup में इंडिया पास बुमराह नहीं थे तो लिटन दास से साठ मारे थे, ध्यान रखना, लेकिन इस बार बुमराह है, मैं होप करूँ बुमराह इनको तंग कर दे और लिटन दास को आउट कर दे, ठीक है। सैमसन और जकर अली यानी कोई खेलता भी है तो मैं ज्यादा ध्यान अभी नहीं दे पाऊंगा। बल्लेबाजी में सूर्य, रोहित, विराट तीनों को रखा है। दोस्तों ध्यान रखना, पिछले मैच में मैंने रोहित को ड्रॉप किया था, लेकिन इस मैच में मेरे को लेना पड़ रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि चलेंगे ही चलेंगे। टी हसन साकिब ने इनको आउट किया था एशिया कप में भी, हालांकि वो वनडे था, लेकिन अर्ली प्रोन हो सकते हैं इवन यहाँ पे फिर से Rohit Sharma। Left arm fast के आगे ज्यादा अर्ली प्रोन है, लेकिन मुस्तफिजुर की लेफ्ट आर्म फास्ट क्या एकदम स्टार्ट में करवाएगी बांग्लादेश, वो भी डाउट है क्योंकि वो ज्यादातर बाद में आते हैं, ठीक है। ये चीज देख के चलना। सूर्य, रोहित और विराट तीनों को मैंने रखा है। देन दोस्तों नजमुल, ये विराट अभी फॉर्म में नहीं है, लेकिन हम सब जानते हैं विराट जब चलते हैं तो फिर अकेले मैच जिता देते हैं, बढ़िया खिलाड़ी हैं, कोई शक की बात नहीं है। सूर्य आजकल फॉर्म में दो मैच में पचास लगाया। शंतो साहब का लास्ट मैच में चालीस रन आया, लेकिन टूर्नामेंट में शांत रहे हैं, इंडिया के आगे भी रहे, यही उम्मीद करो। हृदय विद the bat चमके, अगर आपको कोई बांग्लादेश का बैटर रखना है तो वो होंगे तौहीद हृदय, बट मैं उनके साथ भी नहीं जा रहा हूँ। तंजीद हसन आ रहे हैं ओपनिंग पे, लेकिन कुछ खास इन्होंने भी किया नहीं है, ठीक है। हालांकि इनका form coming to the world cup बहुत अच्छा था, लेकिन इस वर्ल्ड कप में सिर्फ एक ही मैच में स्कोर आया है। ऑलराउंडर्स में मैंने शाकिब अल हसन को रखा, आई थिंक इंपॉर्टेंट काम करेंगे। हार्दिक पांड्या को भी रखा हूँ और अक्षर पटेल को भी रखा हूँ। मन तो मेरा जडेजा को भी लेने का है, लेकिन मैं सबको नहीं रख सकता, ये चीज देख के चलना। महमुदुल्लाह ऑफ ब्रेक करेंगे, बढ़िया प्लेयर हैं, हार्ड हिटिंग भी करते हैं, नॉट बैड ऑप्शन. जडेजा साहब लेफ्ट आर्म स्पिन एंड बल्लेबाजी, अक्षर भी वही काम करते हैं।
अब एक चीज देखो, ये बंदा रिशाद हुसैन अच्छी फॉर्म में, लेग स्पिन भी डाल रहा है, बैट से भी काम आ जाता है, इसलिए रख रहा हूँ। इंडिया में राइट हैंडर्स हैं, इनकी पिटाई भी हो सकती है पूरी पूरी, ध्यान रख के चलना। और एक छुपा रुस्तम है मेहंदी हसन भाई, क्योंकि लेफ्ट हैंडर्स है ना, ऋषभ पंत हो गए, शिवम दुबे, अक्षर जडेजा, ये मेहंदी हसन का काम बन सकता है। ये भाई आज का डिफरेंशियल गेम चेंजर है, यदि आपको कोई गेम चेंजर ट्राई करना है तो। मैंने कल महाराज बोला था, महाराज को टीम में रखा भी था भाई, सब नोटिया को ड्रॉप करके, एनरिक नोटिया साउथ अफ्रीका के टॉप विकेट टेकर को ड्रॉप करके, और इसीलिए हम जीते। हमने रिस्क लिया, सेफ टीम से नहीं जीत रहे, रिस्क लेंगे जीतेंगे। तो यहाँ मेहंदी हसन को लिया जा सकता है, ध्यान रख के चलना। अब ना सेफ खेलने का फायदा ही नहीं है। रिशाद हुसैन को फिलहाल मैं रख रहा हूँ। बॉलिंग में मैंने बुमराह और सबसे पहले अर्शदीप को रखा। इंडिया के फास्ट बॉलर्स को प्रेफरेंस दी है। बांग्लादेश के रहमान डेथ बॉलर है मेन, तस्किन स्विंग पाते हैं, बल्ले से हिट भी लगा लेते हैं, ये सिक्स डाउन पे आके हार्ड हिट भी मारते हैं। देन यहाँ पे इंडिया पास कुलदीप यादव है और इनके पास बांग्लादेश पास साकिब है, जिन्होंने बहुत अच्छी बॉलिंग करी है। मैं इंडिया को फेवर करते हुए कुलदीप यादव को फिलहाल लेने वाला हूँ अपनी टीम में। अब एक चीज देखना, मैं जडेजा के बिना खेलता नहीं हूँ, कैचिंग पोजीशंस में भी रहते हैं, बढ़िया बल्लेबाजी भी। तो मेरे मन में अगर आया तो मैं दो प्लेयर्स की जगह ले सकता हूँ जडेजा को। पहले प्लेयर हैं हमारे रिशाद, दूसरे प्लेयर हैं हमारे रोहित शर्मा, ठीक है। इवन कुलदीप के बारे में भी सोच सकता हूँ। इन तीनों की जगह पे मैं सीधा सीधा टीम में जडेजा को इंसर्ट कर सकता हूं अगर मुझे करना है तो, क्योंकि मैं ज्यादातर जडेजा को लेकर ही कंफर्टेबल होता हूँ। गेम चेंजर उठाना है तो मेहंदी हसन, तो जडेजा और मेहंदी हसन, मैं सिर्फ दो और प्लेयर का जिक्र कर रहा हूँ, ठीक है। ये हमारे कितने प्लेयर हैं, ग्यारह प्लस दो जडेजा, ठीक है, और साथ में मेहंदी हसन। इसके अलावा किसी पे ज्यादा मेरा सोच विचार है ही नहीं इस मैच में। यदि बांग्लादेश बॉल करेगी फिर मेरे को मुस्तफिजुर को लेना पड़ेगा, क्योंकि वो डेथ बॉलर है, अगर बांग्लादेश बॉल करेगी। बाकी तस्किन है, इन चौदह पंद्रह खिलाड़ियों में ही अपनी ग्रैंड लीग की टीम से बना लो, इनफ है, और ज्यादा नहीं सोचना। सीवीसी के जो कैंडिडेट्स है, अगर इंडिया बैट करे हार्दिक पांड्या अच्छा ऑप्शन है, और इस मैच में कोहली भी अच्छा ऑप्शन है। मैंने ध्यान रखना अभी तक किसी भी मैच में कोहली को सीवीसी नहीं किया, लेकिन इस मैच में कोहली भी अच्छे सीवीसी ऑप्शन है। अपने दिल के हीरो जो हर मैच में बन रहे हैं वो है जसप्रीत बुमराह, तो हम कैप्टनसी जसप्रीत बुमराह साथ जाएंगे फिर से, वाइस कैप्टनसी हार्दिक पांड्या के साथ गया हूं। आप चाहो चेंज कर सकते हो, कोहली के साथ भी जा सकते हो। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको हेल्प मिलेगी। अगर आपको हेल्प हुई तो चैनल पे जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगली वीडियो में मिलने आऊंगा, तब तक के लिए लेकिन आपको सब्सक्राइब करके जाना है, तभी तो आप भी मिलने आ पाओगे। टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहां पांच लाख लोग जुड़ चुके हैं, फाइनल अपडेट का फायदा उठाते हैं, आप भी आ जाएं। अगली वीडियो में मिलता हूं।